श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। इस महीने प्रदोष का व्रत कितनी तारीख को धारण किया जाएगा, इस वीडियो में जानेंगे। प्रदोष काल का समय क्या रहेगा, उपाय, पूजा विधि, नियम, संपूर्ण जानकारी वीडियो में है, ध्यान से सुनिएगा और अंत तक बने रहिएगा। जैसे कि हर एक माह प्रदोष व्रत आता है, जो कि हर एक माह कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि को होता है। शास्त्रों में कहा जाता है यह व्रत महादेव को समर्पित है। इस दिन किया गया उपाय, पूजा पाठ, नियम महादेव को प्रसन्न करने वाले होते हैं और भाग्य की रेखाओं को प्रबल करते हैं। ऐसे में अगर आप जीवन में दुख, दरिद्रता, रोग, संतान संबंधी सभी परेशानियों से जूझ रहे हैं तो प्रदोष व्रत आपको धारण करना चाहिए। कब से प्रदोष व्रत करें, उद्यापन तक के नियम की जानकारी मैंने वीडियो पहले ही एक विशेष प्रसारित कर दिया है, कमेंट्स में पिन किया हुआ है, जरूर से उसे देखिएगा। सबसे पहले इस दिन ब्रह्म मुहूर्त में सभी कार्य से निवृत्त होकर सूर्य भगवान को जल चढ़ाने के बाद आपको महादेव के शिवलिंग पर जल चढ़ाना चाहिए। ऐसे में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप करें। ब्रह्म मुहूर्त में व्रत का संकल्प लें। इस दिन शनिवार हो रहा है तो काले तिल आवश्यक रूप से उस जल के लोटे में डालें। नीला फूल डालकर भी अगर शिवलिंग पर ओम शन शनिश्चराय नमः या ओम श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप करते हुए जल चढ़ाते हैं तो शनि, राहु और सभी नवग्रहों की दशा सुदृढ़ होती है और महादेव की कृपा होती है। इस दिन आप सभी को आवश्यक रूप से शिव मंदिर में बैठकर विशेष तौर पर प्रदोष व्रत की कथा सुननी चाहिए। घर पर भी पूजा कर सकते हैं। व्रत का संकल्प पूजा विधान के बाद पूरे दिन भर में आप जल या जो है व्रत में फलाहार कर सकते हैं। विशेष पूजा प्रदोष काल में की जाती है। सुबह और शाम को अगर पार्थिव शिव पूजा करते हैं मिट्टी के शिवलिंग बनाकर तो निश्चित रूप से मनोकामना पूर्ण होती है। और शाम को प्रदोष काल में पंचामृत से महादेव का अभिषेक करना प्रदोष काल का जो समय होता है वह विशेष माना जाता है। दीपदान करना, नंदी बाबा की सुबह और शाम दिन भर में सेवा करना, बेलपत्र वृक्ष का पूजन करना इस दिन बहुत शुभ माना जाता है। शनिवार होने के कारण पीपल देवता की पूजा जरूर से करें। अब जानते हैं पूजा का शुभ मुहूर्त 2024 में यह व्रत विशेष तौर पर जो 31 अगस्त है उस दिन किया जाएगा। इस दिन 31 अगस्त के दिन जो शनिवार की तिथि पड़ने जा रही है वह इस दिन को विशेष बना रही है। तो 31 अगस्त दिन शनिवार को आपको प्रदोष का व्रत धारण करना है। इस दिन शाम के समय पूजा का जो समय होगा, जिसे संध्या काल या प्रदोष काल कहा जाता है, वह शाम को छह बजकर तियालीस मिनट से आठ बजकर उनपचास मिनट के आसपास यह समय हो रहा है। स्क्रीन पर मैंने दिया हुआ है, पंचांग में भी यही जानकारी मिलती है। तो आप सभी को इस समय ही अपनी पूजा आराधना विशेष करने का प्रयत्न करना चाहिए। ऐसे में आवश्यक हो जाता है कि त्रयोदशी तिथि कब से कब तक। शास्त्रों में कहा जाता है कि जिस तिथि पर त्रयोदशी तिथि शाम के समय प्रदोष काल में व्याप्त हो उसी तिथि को यह व्रत धारण करना चाहिए। तो 31 अगस्त को तिथि शुरू हो रही है देर रात्रि दो बजकर पच्चीस मिनट से यह तिथि शुरू हो जा रही है। पहले ही तो रात्रि में से ही शुरू हो जा रही है दो बजकर पच्चीस मिनट से, और अगले दिन यानी एक सितंबर को देर रात्रि तीन बजकर चालीस मिनट पर समापन होगी। तो ऐसे में उदया तिथि के नियम और इकतीस तारीख को प्रदोष काल में त्रयोदशी तिथि व्याप्त है, इस कारण से इकतीस तारीख को ही सोम जो है शनिवार के दिन इस व्रत को धारण किया जाएगा। वीडियो जानकारी उचित रही हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स में हर हर महादेव लिखना ना।